तेलो गाइज मैं आपका कम्लेश फिटनस लेके आ गया है शोल्डर वर्काउट तो गाइज आज करेंगे चौप फर्फ वर्काउट जो बिगना लेबल पर है तो गाइज आए देखते हैं सूपाइज शोल्डन स्टावकरने से पहले रोडेशन बहुत ज़रूरी है जो हमारे उससे अक्टिवेट करना बहुत ज़रूरी है सो गाइज सक्षाीश करना हैं, हाह स्लोक यह बहुत जरूरी रोटेशन है शोल्डर वर्कॉट करने से पहले बहुत जरूरी है यह सब रोटेट करना चलो अब उसके बाद प्रफ जो शोल्डर पुश अपस है चला तो गाइस पहला वर्कॉट हम करेंगे वाब पहला स्टैप है वह पुश अपस कैसे लगाने आप देखें आपको लुवर बोडी आप रखनी है हाथ सोल्डर से थोड़ा सा बहार रहेगा और आपको जो है बड़ी अपर बड़ी हैड हलका सा आउट रखनी है आगे लिए थोड़ा सा हाथ उसे हाँ यह हलका से नहीं बें रिल्लैक्स हमारा सेकंड वर्क आउट है शोल्डर डंबल प्रेस वह आपको कैसे परफार्म करना देखें जाना नीचे लेकर नहीं आना सिर्फ कान तक लेकर आना है हाँ 90 एंगल बनाना है हाँ स्क्वीज कर स्लोडाउन नीचे लेकर आना है और पुरा स्क्वीज करना चल चल बेरी गुट चल दो रैप और लास्ट वान रिलाक्स एक्सरसाइज रहेगी हमारी प्लेट रहें हलका सा अल्पो बेंट रहेगा हां हलका सा यह आपको लाना है फेस लेबल तक ज्यादे नीचे लेकर निजाना बोडी को रेस्ट मोड पर निजाने देना हाँ बिलक खुदी मीचे लेकर आरे तो आपको जितना स्लो डाउन करोगे उतना ज्यादा शूल्डर पर क्या पड़ेगा प्रेशर पड़ेगा अंशलो लेका हो बैरी गुट चल तीन और बैरी गुट दो लास्ट वान रिलाक्स चौती चौती एक्सरसाइज जो आपकी रहे आपर र स्ट्रेट नहीं करना हजब़ा से प्रेंट रहेगा निचे रहे आपको आपेश बैरी गुट स्लोग चल चल तौत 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 पर क्सक्राइज जो फोड़ेगा अब अब अगला नेक्सरस खुल्ट तौत लाक्स कर चस्ट पॉड़ेज अब अब आगला नेक्स होड़ेग बरी गुट जबाब, कोर बो, यास, बरी गुट, बास, रलाक्स